ओके, एक्चुअली पता नहीं वो जो लास्ट वीडियो थी कैसे अब्रप्टली बंद हो गई थी। तो हम टॉपिक कर रहे थे पॉलिटिकल एंड परमानेंट एग्जीक्यूटिव्स। तो मैंने आपको बेसिकली इसमें एक थोड़ा सा डिफरेंस बता दिया था कि पॉलिटिकल जो एग्जीक्यूटिव होते हैं वो कौन होते हैं और जो परमानेंट एग्जीक्यूटिव होते हैं वो कौन होते हैं। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव में आते हैं पीएम सीएम, जिन्हें हम इलेक्ट कर कर लेकर आते हैं, और परमानेंट जो एग्जीक्यूटिव होते हैं उसमें आते हैं सिविल सर्वेंट, जिसमें I P S, I R S ये सब होते हैं। ठीक है, अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। अच्छा, एक बेसिकली मैं डिफरेंस बता देती हूँ। Elected by the people for a specific period of time, political executive होते हैं वो स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम के लिए इलेक्ट होकर आते हैं, और जो परमानेंट एग्जीक्यूटिव होते हैं वो लॉन्ग पीरियड के लिए होते हैं। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव जो होते हैं vacate the positions with the change in the government. तो जैसे ही गवर्नमेंट चेंज हो जाती है ना तो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव भी चेंज हो जाते हैं। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं पॉलिटिकल वाले। ठीक है, और जो परमानेंट वाले होते हैं वो चेंज नहीं होते हैं। ठीक है, वो चेंज नहीं होते हैं, वो हमेशा चाहे रूलिंग पार्टी कोई भी आए वो हमेशा सेम ही रहते हैं। पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं और ये सिविल सर्वेंट्स होते हैं। एग्जाम्पल क्या हो गए, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव में पॉलिटिकल लीडर्स हो गए और परमानेंट एग्जीक्यूटिव में सिविल सर्वेंट्स हो गए। तो ये मैंने थ्री पॉइंट्स का आपको डिफरेंस बताया है, कई बार ये एग्जाम में आ जाता है। तो पहला होगा elected and appointed, first point elected and appointed. Second point में vacate the position with the change in the government. कौन से वाले, पॉलिटिकल वाले, इनको पोजीशन खाली करनी पड़ती है जब गवर्नमेंट चेंज हो जाती है। परमानेंट वाले में वो सेम ही रहते हैं चाहे कोई भी गवर्नमेंट आए। थर्ड हो गया पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव जो होते हैं पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं, और परमानेंट में कौन होते हैं, सिविल सर्वेंट्स होते हैं। तो ये बेसिकली मैंने आपको एक छोटा सा डिफरेंस बताया, कहीं पर एग्जाम में बन जाता है ये क्वेश्चन। आप पढ़ लेते हैं क्या लिखा है आपकी बुक में। अ, एक second. In a democratic country two categories make up the executive. दो कैटेगरी बनाती है। One is that elected by the people for the specific period of time is called the political executive. वही लोगों की तरफ से जो इलेक्ट होकर आते हैं उन्हें पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव बोला जाता है। Political leaders who take the big decisions fall in this category. ठीक है, जो बड़े डिसीजंस लेते हैं वो इस कैटेगरी में आते हैं। In the second category people are appointed on a long term basis, this is called the permanent executive और सिविल सर्विसेज। सिविल सर्विसेज जो करते हैं उनको हम इस वाली कैटेगरी में रखते हैं। Persons working in civil services are called civil servant. ऐसे सिविल सर्विसेज में जो काम करते हैं उन्हें सिविल सर्वेंट्स बोला जाता है। They may remain, they remain in office even when the ruling party changes. वही जो मैंने अभी आपको बताया, रूलिंग पार्टी चेंज भी हो जाए तो भी जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं वो हमेशा आ, मतलब परमानेंट एग्जीक्यूटिव बने रहते हैं। These officers work under political executive. अब देखिए, जो परमानेंट एग्जीक्यूटिव होते हैं वो किसके अंडर काम करते हैं, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव के अंडर काम करते हैं। Assist them in carrying out day to day administration. ये इनको तो अभी आपने क्या देखा कि जो परमानेंट एग्जीक्यूटिव होते हैं वो असिस्टेंट होते हैं किसके, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव के, वो उनको असिस्ट करते हैं।
ठीक है। Why does the political executive have more power than the non political executive? जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव होते हैं इनके पास ज़्यादा पावर होती है, पर ऐसा क्यों, क्यों होता है ऐसा? Why is the minister more powerful than the civil servant? Civil servant जो कि इतने वेल एजुकेटेड होते हैं, इतने सब्जेक्ट की इतनी अच्छी नॉलेज होती है, पढ़े लिखे होते हैं, उसके बाद भी ज़्यादा पावर पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव के पास क्यों होती है? तो इसको थोड़ा एक बार पढ़ लेते हैं हम। The civil servant is usually more educated and has more expert knowledge of the subject. The advisors working in the finance minister know more about economics than the finance minister. मतलब फाइनेंस मिनिस्टर से ज़्यादा नॉलेज किसके पास होगी? जो उस मिनिस्ट्री में काम कर रहे हैं, जो एडवाइजर्स है उसके पास ज़्यादा नॉलेज होगी। Sometimes the ministers may know very little about the technical matters that come under their ministry. उनकी मिनिस्ट्री में आने वाले मैटर पर उनके पास इतनी ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज नहीं होती। This could easily happen in ministers ministries like defence, industry, health, science and technology, mines etcetera. Why should the minister have the final say on these matters? क्यों, क्यों ऐसा होता है? ऐसा बच्चों इसलिए होता है, जो सिविल सर्वेंट्स हैं वो लेस पावरफुल इसलिए होते हैं क्योंकि the reason is very simple. In a democracy the will of the people is supreme. जो लोगों की जो विल है वो ज़्यादा, मतलब उसको, उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है। ठीक है, डेमोक्रेसी में लोगों की चॉइसेस को ज़्यादा पावर दी गई है। हमने ही तो सिलेक्ट करके उनको मिनिस्टर बनाया है, लीडर बनाया है। ठीक है, तो इसीलिए वो ज़्यादा पावरफुल होते हैं than the permanent executive. The reason is very simple. In a democracy the will of the people is supreme. The minister is an elected representative of the people. मतलब लोगों का इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, इसलिए उनके पास ज़्यादा पावर है। And thus empowered to exercise the will of the people on their behalf. मतलब हमारे बिहाफ पर वो जो पावर है उसको एक्सरसाइज करते हैं। She is finally answerable to the people for the for all the consequences of her decision. मतलब वो आंसरेबल है किसको? लोगों को आंसरेबल है। जो भी उसके कॉन्सिक्वेंसेज होने वाले हैं उसके डिसीजन के, वो आंसरेबल किसको है? लोगों को। ठीक है, यहाँ पे हर शी और हर यूज़ किया हुआ है, इसमें मतलब दोनों जेंडर के लिए बात हो रही है। That is why the minister takes all the decision. Final decision ministers लेते हैं। The minister decides the overall framework and objectives in which decision on policy should be made. ठीक है, तो जो ये मिनिस्टर्स होते हैं वही फाइनल डिसीजन लेते हैं। The minister is not and is not expected to be an expert in the matters of ministry. अपनी मिनिस्ट्री में उनको एक्सपर्ट होने की ज़रूरत नहीं है। The ministers takes the advice of experts on technical matters. जो मिनिस्टर्स होते हैं वो एडवाइस किसकी लेते हैं? जो सिविल सर्वेंट्स हैं, जो, जो उनकी डिपार्टमेंट में टेक्निकल मैटर्स जो संभाल रहे हैं, जिनके पास सब्जेक्ट की ज़्यादा नॉलेज है, उनकी एडवाइस पर ये काम करते हैं। But very often experts hold different opinions और place before her more than one option depending on what the overall objective is the minister decide. ठीक है, कई बार इनके जो डिसीजंस है वो डिफर भी कर सकते हैं। इस केस में क्या होता है, जो मिनिस्टर ने डिसाइड किया है वही होता है।
ठीक है, तो इसी सेंस में क्या कहा गया है कि जो, अ, जो एक्सपर्ट हो सकते हैं वो रूट बता सकते हैं, they can tell the route, but जो एक्चुअल पिक्चर है वो किसको पता होती है, मिनिस्टर्स को पता होती है। वो, अ, मतलब जो जनता है उनसे मिले होते हैं, वोटर से मिले होते हैं। जो, अ, ग्राउंड रियलिटी जो है वो किसको पता होती है, मिनिस्टर्स को पता होती है। वो ऑफिस में बैठे हुए किसी भी, अ, व्यक्ति को नहीं पता हो सकती जितनी एक मिनिस्टर जो हमने सिलेक्ट करके भेजा, जिसको हमने इलेक्ट करके भेजा है, उनको ज़्यादा वो चीज़ें पता होती हैं। Okay, actually this happens in very large organization, those who understand the power picture the most important decision, not expert. The expert can tell the route. जो एक्सपर्ट होते हैं वो रूल्स बता सकते हैं, but someone with a larger view decide the destination. In a democracy elected ministers perform this role. तो जो इलेक्टेड मिनिस्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो ही, अ, इसको, इसको अच्छे से बेटर तरीके से कर सकते हैं। Okay, so I hope you have understood. अब नेक्स्ट वीडियो में हम prime minister and council of ministers पढ़ेंगे। ठीक है, अब मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इंस्टीट्यूशन है हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं, prime minister. Prime minister is the most important political institution. देखो यहाँ से ना एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन बन जाता है कि मोस्ट, uh, इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन कौन है। ठीक है, तो उसमें प्रेसिडेंट आ जाएँगे या प्राइम मिनिस्टर आ जाएँगे, पार्लियामेंट आ जाएँगे, तो उसका आंसर क्या होगा, प्राइम मिनिस्टर इसका आंसर है। Uh, yet there is no direct election to the post of prime minister. Prime minister, uh, देखो, prime minister is not only a person, वो कोई पर्सन नहीं है, वो एक पूरा का पूरा इंस्टीट्यूशन है। ओके, ठीक है, ये बात आपको समझनी थी। उसके बाद जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनको भी डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होते उनके लिए भी। ऐसा नहीं होता कि हम प्राइम मिनिस्टर के लिए जाकर वोट कर रहे हैं, हम नहीं करते हैं। जैसे कि मैंने आपको उसके केस में भी बताया था, राज्यसभा वाला इलेक्शन जो बताया था, राज्यसभा वाला जो मेंबर्स के बारे में बताया था, उसी तरह से प्राइम मिनिस्टर भी इनडायरेक्टली होते हैं। ठीक है, इनडायरेक्टली, अ, इलेक्ट होते हैं। अ, अ, देखिए मैं आपको बताती हूँ कैसे। प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट करते हैं किसको, प्राइम मिनिस्टर को। प्राइम मिनिस्टर कौन बनता है? प्राइम मिनिस्टर वो बनते हैं जिनके लोकसभा में मेजॉरिटी ऑफ, अ, मेजॉरिटी होती है, जिनकी मेजॉरिटी ऑफ सीट्स जिनके पास होती है। ठीक है, अब जैसे, अ, मैंने आपको बताया था कि 543 सीट्स होती हैं किसकी, 543 सीट्स होती है लोकसभा में। 543 सीट्स का मतलब है 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज है। ठीक है, 543 क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज है इंडिया में। ठीक है, अब इंडिया में अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में क्या होते हैं, इलेक्शन होते हैं। ठीक है, अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी में इलेक्शन होते हैं। अब लोकसभा में 543 सीट्स पर जो इलेक्शन हो रहे हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी में इंडिया में अलग-अलग जगह पे, अब कोई एक पार्टी, किसी एक पार्टी के पास मेजॉरिटी ऑफ द सीट्स है, ठीक है, कोई एक पर्टिकुलर पार्टी है जिसके पास मेजॉरिटी ऑफ द सीट्स है, यानी कि ये जैसे एक सिंगल पार्टी बच गई है, इसके पास एक सीट आई है, एक कॉन्स्टिट्यूएंटी, कॉन्स्टिट्यूएंसी में ये जीते, बाकी जो ये कॉन्स्टिट्यूएंसी है, इतनी सारी कॉन्स्टिट्यूएंसी, इसमें कोई एक पार्टी जीती है, तो इस पार्टी की क्या बन जाएगी, गवर्नमेंट बन जाएगी। मान लीजिए इनकी कितनी 300 सीट है, इनकी कुछ 85 सीट है, ठीक है, रेस्ट ऑफ द सीट इनकी हो गई, जो दूसरी पार्टी है उसकी कुछ और सीट्स हो गई। तो जो 300 सीट वाला है वो पार्टी की लोकसभा में क्या हो गई, मेजॉरिटी हो गई। लोकसभा में मेजॉरिटी होने के बाद अब इन 300 सिलेक्टेड कॉन्स्टिट्यूएंसीज के मिनिस्टर्स में से ही चुने जाते हैं कौन, प्राइम मिनिस्टर। कौन चुने जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, ये जो 300 सीट्स पे 300 सीट्स मिली है, इन्हीं 300 सीट्स में जो मिनिस्टर है, ठीक है, जो इलेक्ट होकर आए हैं, जो इलेक्शन में जीत कर आए हैं, ठीक है, उन्हीं में से किसी एक को ये पूरी पार्टी डिसाइड करके किसी एक को प्रेसिडेंट के लिए प्रेसिडेंट के लिए चुनती है। ठीक है, अब उन चुने हुए प्रेसिडेंट को, सॉरी, प्राइम मिनिस्टर को चुनती है और अब उन चुने हुए प्राइम मिनिस्टर को प्रेसिडेंट जो है अपॉइंट करते हैं। ओके, आई होप आपको ये समझ आया होगा कि हम डायरेक्टली किसी प्राइम मिनिस्टर को नहीं चुना है हमने, हमने किसको चुना है, हमने लोकसभा के मेंबर्स को चुना है। ठीक है, अब वो जो मेजॉरिटी जिस भी पार्टी की आती है उसी पार्टी में से प्राइम मिनिस्टर को चुना जाता है। ठीक है, और वो प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट कौन करता है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। बट द देखिए यहाँ पे पढ़ लेते हैं, the president appoints the prime minister but the president can not appoint anyone she likes. President अपने आप किसी को अपॉइंट नहीं कर सकते। The president appoints the leader of the majority party और the coalition party that commands a majority in Lok Sabha. जिनकी लोकसभा में मेजोरिटी होती है उसी के मेंबर को क्या बनाया जाता है, प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है। In case no single party or alliance gets a majority, the president appoints the person most likely to secure majority support. अब कई बार ये हो सकता है कि किसी भी एक पार्टी की ना मेजोरिटी ना आए, ठीक है, ऐसे में क्या होता है, ऐसे में होता यह है कि उस व्यक्ति को अपॉइंट कर दिया जाता है जिसकी संभावना होती है मेजोरिटी ऑफ सपोर्ट पाने की। ठीक है, मेजॉरिटी ऑफ सपोर्ट पाने की जिनकी संभावना होती है उसे प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर दिया जाता है, बट उन्हें अपना जो मेजॉरिटी है वो इसमें साबित। ठीक है बेटा, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि 300 सीट वाला जो मेजॉरिटी ऑफ मेजॉरिटी ऑफ सीट्स लेने वाला जो व्यक्ति है उसको क्या, उस पार्टी के किसी पर्सन को क्या बनाया जाता है, प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है। बट अगर कई बार ऐसा होता है कि मेजॉरिटी नहीं आई है तो वहाँ पर क्या होती है, कोalition गवर्नमेंट बनती है, गठबंधन की सरकार। ये भी आपने पहले वाले चैप्टर में पढ़ा है। कोalition गवर्नमेंट में से जैसे सौ किसी एक पार्टी का है, सौ किसी एक पार्टी का है, सौ किसी एक पार्टी का है, और ये तीनों जो पार्टी है मिलकर गवर्नमेंट बनाने के लिए तैयार हो गए। तो इन सौ में से जो लीडर होता है जिसको ये चुनते हैं उसको क्या बना दिया जाता है, प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है। बट इन्हें कुछ समय में अपनी जो मेजॉरिटी है वो साबित करनी होती है, प्रूव करनी होती है, तभी ये प्राइम मिनिस्टर बने रहते हैं। और जिस दिन ये मेजॉरिटी साबित नहीं कर पाते उस दिन ही इनको मतलब वो गवर्नमेंट नहीं बनती, वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बनते। He continues in power so long as he remains the leader of the majority party और कोएलिशन। जब तक वो कोएलिशन या मेजॉरिटी ऑफ पार्टी के मेजॉरिटी ऑफ वोट उनके पास होते हैं तभी तक वो बने रहते हैं। ठीक है, after the appointment of the prime minister the president appoints other ministers of on the advice of the prime minister. अब जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो एक कैबिनेट बनाते हैं। क्या बनाते हैं? एक कैबिनेट बनाते हैं। वन मिनट, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट होने के बाद, प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट होने के बाद प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं किसको? अदर मिनिस्टर्स को, जो कैबिनेट बनते हैं किसके? प्राइम मिनिस्टर के। पर वो ऐसे ही नहीं किसी को भी अपॉइंट कर सकते हैं, उनको अपॉइंट करते करवाते हैं प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, उनको कि भाई ये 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 मिनिस्टर बनने हैं, तो वो अपॉइंट कौन कराता है? प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कराते हैं। और उनको अपॉइंट करता कौन है? प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। ठीक है, किसके एडवाइस पे करते हैं? प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस पे करते हैं। The ministers are usually from the party और the coalition that has majority in the Lok Sabha. अब ये मिनिस्टर्स होते कौन हैं? जिनके पास मेजोरिटी होती है या कोएलिशन वाली पार्टी होती है, वही इसमें मिनिस्टर बनते हैं। The minister is free to choose minister as long as they are the members of the parliament. ठीक है, पार्लियामेंट का मेंबर होना ज़रूरी है, उन्हीं को ही बनाया जाता है जो पार्लियामेंट का मेंबर होता है। कई बार क्या होता है कि जो पार्लियामेंट के मेंबर नहीं भी हैं उसको भी मिनिस्टर बनाया जा सकता है, बट उस केस में क्या होता है, but such a person has to get elected to one the one of the houses of parliament within six months of appointment as minister. मतलब मिनिस्टर बनने के छः महीने के अंदर अंदर उनको पार्लियामेंट इलेक्शन लड़ना होता है और उस इलेक्शन में अपनी एक सीट सिक्योर करनी होती है। ठीक है, तभी वो प्राइम मिनिस्टर की कैबिनेट का पार्ट बन सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ क्या बताया है कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं मिनिस्टर्स को, बट किसके सजेशन पे? प्राइम मिनिस्टर के सजेशन पे। और जो ये मिनिस्टर्स होते हैं ये किसके पार्ट होते हैं? पार्लियामेंट के पार्ट होते हैं। अगर कोई ऐसा व्यक्ति जिसको मिनिस्टर बनाया जाता है उसको छः महीने के अंदर अंदर इलेक्ट होकर आना पड़ता है। ठीक है, I hope आपको ये समझ आया होगा कि ये क्या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कैसे क्या होता है। अब आप समझ सोच रहे होंगे कि ये मिनिस्टर्स कौन होते हैं। ये मिनिस्टर बेटा जो आपने home ministry, defence ministry, education ministry के जो मिनिस्टर्स देखे हैं, वही कौन होते हैं? प्राइम मिनिस्टर की कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं। ओके, तो अभी मैंने आपको बताया कि ये पार्लियामेंट के मेंबर ही होते हैं जो मेजोरिटी पार्टी से बिलोंग करते हैं, कोएलिशन पार्टी से भी बिलोंग करते हैं। अब देखो कोएलिशन पार्टी का यहाँ पे फ़ायदा क्या होता है, कोएलिशन पार्टी क्यों एग्री कर जाती है कि मतलब गवर्नमेंट बनाने के लिए, मेजोरिटी देने के लिए क्यों एग्री कर जाती है? वो इसीलिए एग्री करती है ताकि कैबिनेट मिनिस्ट्री में भी उनके मिनिस्टर हों। ओके।
ठीक है। Cabinet ministers are usually top leaders of the ruling party और parties who are in charge of the major ministers. Top leaders होते हैं। Usually the cabinet minister meet to take decision in the name of council of ministers. जो कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं ना, ये बहुत, अ, मतलब टॉप लेवल के मिनिस्टर्स होते हैं। जो बड़े-बड़े डिसीजन लिए जाते हैं वो इसी कैबिनेट मिनिस्टर में लिए। ठीक है बेटा। Council of minister is the official name for the body that include sixty to eighty minister. इसमें जो प्राइम मिनिस्टर जो तय करते हैं कि साठ से अस्सी मिनिस्टर होते हैं, उसमें साठ से अस्सी मिनिस्टर को अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। इनको तय कौन करते हैं कि ये ये मिनिस्टर बनेंगे? प्रेसिडेंट करते हैं, सॉरी प्राइम मिनिस्टर करते हैं। अब तीन तरह के मिनिस्टर्स होते हैं। कितने तरह के मिनिस्टर्स होते हैं? देखो यहाँ बुक में दिया हुआ है, cabinet minister, ministers of states with independent charge और मिनिस्टर ऑफ स्टेट। ठीक है, तीन तरह के मिनिस्टर होते हैं, साठ से जो अस्सी मिनिस्टर होते हैं टोटल। ठीक है, तीन तरह के होते हैं इसमें। कैबिनेट मिनिस्टर, इसमें सबसे पहले आते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स, ये टॉप लेवल के मिनिस्टर्स होते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया। ओके, और ये in charge of major ministry, जो मेजर मिनिस्ट्री होती है ना उसके इंचार्ज होते हैं। मेजर मिनिस्ट्री में क्या आता है, जैसे होम मिनिस्ट्री आ गई, ठीक है, एजुकेशन मिनिस्ट्री आ गई, डिफेंस मिनिस्ट्री आ गई, फाइनेंस मिनिस्ट्री आ गई, ये सारे क्या होते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं। Inner ring of council minister comprises about twenty minister. इसमें कितने होते हैं, ट्वेंटी मिनिस्टर्स के आसपास होते हैं। ठीक है, ये बहुत टॉप लेवल के मिनिस्टर्स होते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए जाते हैं वो इन्हीं की मीटिंग्स में लिए जाते हैं। दूसरे होते हैं ministers of states with independent charge. दूसरे टाइप के जो मिनिस्टर होते हैं वो होते हैं इंडिपेंडेंट, इनके पास छोटे-छोटे मतलब मिनिस्ट्रीज होती है। Are usually in charge of smaller ministries, they participated in cabinet minister cabinet meetings only when specially invited. अब जो ये कैबिनेट मीटिंग जो होती है, ये जब, अ, इनको इनवाइट किया जाता है ये उसी टाइम पर होते हैं, बाकी जो डिसीजन लिए जाते हैं वो कैबिनेट मिनिस्टर में ही लिए जाते हैं, इनको तब बुलाया जाता है जब ज़रूरत होती है। Okay, ministers of state are attach to are required to assist the cabinet minister. अब जो ये वाले मिनिस्टर होते हैं, थर्ड टाइप के जो मिनिस्टर होते हैं, ये किनको असिस्ट करते हैं, ये कैबिनेट मिनिस्टर को ही असिस्ट करते हैं। ठीक है, आई होप आपको समझ आया होगा। एक सबसे पहले बड़े मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर कौन होते हैं, जो मेन हेड जो होते हैं वो होते हैं प्राइम मिनिस्टर। ये साठ से आठ मिनिस्टर को चुनते हैं, ठीक है, जिनको अपॉइंट कौन करता है, प्रेसिडेंट करता है, चुनता कौन है, प्राइम मिनिस्टर। उसके बाद ये तीन तरह के मिनिस्टर होते हैं। पहले होते हैं कैबिनेट मिनिस्टर जिसमें टॉप लेवल के मिनिस्टर्स आते हैं, दूसरे होते हैं minister of states with independent charge, छोटी छोटी मिनिस्ट्री जिनके पास होती हैं वो वाले मिनिस्टर होते हैं। थर्ड टाइप के जो होते हैं वो असिस्ट करते हैं किनको, कैबिनेट मिनिस्टर्स को। Since it is not practical for all minister to meet regularly, And discuss everything the decision are taken in the cabinet meetings. ठीक है, सारे जो मिनिस्टर्स हैं वो रेगुलरली मिलना तो पॉसिबल नहीं हो पाता, मीटिंग्स करना पॉसिबल नहीं हो पाता, तो सारे जो मेजर डिसीजंस हैं वो कहाँ लिए जाते हैं, कैबिनेट मीटिंग्स में ही लिए जाते हैं। This is why parliamentary democracy in most countries is often known as the cabinet form of government. ठीक है, इसी को क्या बोला जाता है, कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बोला जाता है। The cabinet work as a as a team, जो कैबिनेट है वो एक टीम की तरह काम करते हैं। The minister may have different views and opinions but everyone has to own up to every decision of the cabinet. ठीक है, तो अभी हमने यहाँ पे क्या समझा, जो कैबिनेट मीटिंग्स होती हैं इस पे बड़े-बड़े डिसीजन लिए जाते हैं, बट कैबिनेट मीटिंग के पास क्या होता है, इन मिनिस्टर्स के पास अपने अपने डिपार्टमेंट होते हैं। जैसे अभी हमने पहले भी पढ़ा था, जो परमानेंट एग्जीक्यूटिव होते हैं वो हर डिपार्टमेंट में होते हैं। ठीक है, तो जो बेसिकली जो टेक्निकल जो डिसीजन लिए जाते हैं, टेक्निकल डिस्कशन कौन करता है, जो सेक्रेटरीज होते हैं। सेक्रेटरीज कौन होते हैं, सिविल सर्वेंट्स होते हैं, जो इन्हीं मिनिस्ट्री के अंडर काम करते हैं। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर होता क्या है कि जो मिनिस्टर्स होते हैं वो सुप्रीम पावर तो होते हैं, बट उनकी मिनिस्ट्री में, उनके जो डिपार्टमेंट में सिविल सर्वेंट्स होते हैं वो सारा का सारा डिस्कशन करते हैं, वो ही कोई भी जो, अ, डिसीज़न की रूपरेखा जो है वो सभी कौन बनाते हैं, जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं वो बनाते हैं। ठीक है, तो आपने यहाँ देखा जो ये पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव थे उसमें हमने क्या देखा, अ, प्राइम मिनिस्टर को पढ़ा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है। उनके हमने कैबिनेट को देखा है कि वो कैबिनेट कैसे बनती है। तीन तरह के कैबिनेट, तीन तरह के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं जिसमें कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं। इन सबके अपने अपने अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं। इन डिपार्टमेंट में कौन काम करता है, सिविल सर्वेंट्स काम करते हैं। तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि देश जो है सिविल सर्वेंट्स ही चला रहे हैं। तो no matter can openly criticise any decision of the government if the if it is about another ministry of department. Every ministry has secretaries. देखो जो मैं आपको बता रही थी वही यही है, हर मिनिस्ट्री के अपने सेक्रेटरी होते हैं who are civil servants. The secretaries provide necessary background information to the ministers. Background information कौन प्रोवाइड करते हैं मिनिस्टर्स को, जो ये सिविल सर्वेंट्स है वही प्रोवाइड करते हैं। To take decision the cabinet as a team is assisted by the cabinet secretariat. This include many serials, um, senior civil servants who try to coordinate the working of the different ministries. ठीक है, तो बेसिकली आपने देखा कि ये जो पूरे मिनिस्टर्स हैं इनके, अ, इनके अंडर जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं वही, अ, मोस्ट ऑफ द वर्क वही करते हैं। तो बच्चों इस पार्ट में हम पढ़ने वाले हैं powers of the minister, prime minister. Prime minister की पावर हम पढ़ने वाले हैं। देखो कॉन्स्टिट्यूशन में एज सच कोई पावर डिफाइन नहीं की गई है, बट जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनकी अपने आप में ही बहुत ज़्यादा पावर होती है। ठीक है, the prime minister has ranging of powers, he chairs cabinet meetings. अब देखो मैंने आपको अभी बताया ना कि सिक्सटी टू एटी मिनिस्टर्स को चुना जाता है, तो जो कैबिनेट मीटिंग्स होती है उसके हेड, उसको हेड कौन कर रहा होता है? प्राइम मिनिस्टर हेड कर रहे होते हैं। He coordinates the work of different departments, different departments के वर्क को वो हेड करते हैं। His decisions are final in case of disagreements arise between departments. Different departments में अगर कोई डिसएग्रीमेंट होता है तो वो प्राइम मिनिस्टर का जो डिसीजन होता है वही फाइनल होता है। He exercise general supervision of all the ministers, ठीक है। All ministers work under his leadership, जो सारे मिनिस्टर होते हैं वो उनकी लीडरशिप में ही काम करते हैं। डिस्ट्रीब्यूट एंड रीडिस्ट्रीब्यूट वर्क, काम को डिस्ट्रीब्यूट करना, रीडिस्ट्रीब्यूट करना, ठीक है, कि मिनिस्टर्स को डिसमिस तक कर सकते हैं। डिसमिस तक करने की पावर किसके पास होती है? प्राइम मिनिस्टर के पास होती है। Okay, the prime minister distribute and redistribute work to to the ministers and he has the power to dismiss the ministers. When the prime minister quits the entire ministry quits. जब प्राइम मिनिस्टर अगर, अगर किसी वजह से इस्तीफ़ा दे देते हैं, ठीक है, रेजिग्नेशन दे देते हैं, तो जो उनकी कैबिनेट मिनिस्ट्री होती है वो भी अपने आप ही डिसॉल्व हो जाती है, वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, मतलब वो मिनिस्टर भी अब मिनिस्टर नहीं रहते, ठीक है। तो देखा कितनी पावर है प्राइम मिनिस्टर की। ऐसा नहीं है कि एक बार कोई कैबिनेट मिनिस्टर बन गया है तो वो हमेशा के लिए या पूरे पाँच साल के लिए भी बन गया। अगर बीच में प्राइम मिनिस्टर ने क्विट कर दिया है तो सारी जो मिनिस्ट्री है उसको भी ऑटोमेटिकली क्विट करना पड़ेगा। Thus if the cabinet is the most powerful institution in India, within the cabinet it is the prime minister who is the most powerful. ठीक है, कैबिनेट के अंदर भी ज़्यादा पावरफुल कौन है? प्राइम मिनिस्टर पावरफुल है। The powers of the prime minister in all parliamentary democracies of the world have increased so much in the recent decades that parliamentary democracy are sometimes seen as prime ministerial form of government. अब इस लाइन को समझते हैं, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है इक्वल्स टू होती है किसके? Prime ministerial form of government. अब पार्लियामेंट में किसका, किसकी ज़्यादा मेजॉरिटी है? मेजॉरिटी उनकी है ना जिसकी ये प्राइम मिनिस्टर जिस पार्टी को बिलोंग करते हैं, है ना। तो प्राइम, जो पार्लियामेंट में जो भी डिसीज़न लिए जाएँगे, ठीक है, कि पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में कौन सी पार्टी की ज़्यादा मेजोरिटी, जिसके प्राइम मिनिस्टर है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो पार्लियामेंट में डिसीज़न लिए जाएँगे वो कौन सी पार्टी के होंगे, जो प्राइम मिनिस्टर की पार्टी है तो उसका डोमिनेंस होगा ना। तो इसको हम कह सकते हैं कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जो है वो इक्वल्स टू होती है किसके, prime ministerial form of government के। Role of political parties and media in influencing the power of PM, ठीक है। जो पॉलिटिकल पार्टी का रोल है और जो मीडिया है वो इन्फ्लुएंस करती है किसकी पावर को, पीएम की पावर को, ठीक है। एक सेकेंड, मीडिया भी इसमें क्या करती है, इसमें सपोर्ट करती है। The media also contributes to this trend by making politics and elections as a competition between top leaders of the parties. अब मीडिया का क्या काम होता है कि, अ, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती है, जो दो अलग-अलग ग्रुप से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जो दो अलग-अलग पार्टी से बिलोंग करते हैं, उनके बीच के कॉम्पिटिशन को कौन दर्शाता है, मीडिया दर्शाती है। In India too we have seen such a tendency towards the concentration of power in the hands of the prime minister Jawaharlal Nehru. One second, ठीक है, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में भी हमने क्या देखा है, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में भी हमने क्या देखा है, जो प्राइम मिनिस्टर होता है उनके हाथ में पावर होती है, ठीक है। जैसे Jawaharlal Nehru, the first prime minister of India, exercised enormous authority because he had great influence over the public, क्योंकि पब्लिक पर उनका जो इन्फ्लुएंस था बहुत ज़्यादा था। इंदिरा गांधी है, Indira Gandhi was also very powerful leader compare to her colleagues in the cabinet. Of course the extent of the power wielded by a prime minister also depends on the personality of the person holding that position. देखो हमने अभी तीन चार पॉइंट पढ़े हैं। पहला पॉइंट हमने पढ़ा है जो प्राइम मिनिस्टर है वो चेयर करते हैं कैबिनेट मीटिंग्स को, जो all the ministers work under the under his leadership. जो सारे मिनिस्टर होते हैं वो किसकी लीडरशिप में काम करते हैं, प्राइम मिनिस्टर की लीडरशिप में काम करते हैं। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, अ, किसके बराबर होती है, prime ministerial form of government के बराबर होती है, ठीक है। क्यों, पार्लियामेंट में ज़्यादा मेजोरिटी किसकी है, उस पार्टी की है जिस पार्टी से प्राइम मिनिस्टर बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी किसके बराबर होती है, उसको हम कह सकते हैं कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है। The extent of power of PM depends on the personality of the person holding that position. मतलब जो यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू जी और इंदिरा गांधी जी का जो एग्जाम्पल दिया गया उससे क्या बताना चाह रहे हैं, उससे ये बताना चाह रहे हैं कि जो पीएम है उनकी पर्सनैलिटी पे भी कई बार उनकी, अ, उनकी पावर जो है डिपेंड करती है। जैसे इतने सारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उनमें से कुछ ही प्राइम मिनिस्टर हैं जिनके नाम ज़्यादा याद रहते हैं, जैसे जवाहरलाल नेहरू हो गए, अ, इंदिरा गांधी हो गई या अटल बिहारी वाजपेयी हो गए। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो उनकी पर्सनैलिटी है वो बहुत आउटस्पोकन रहे हैं। कैसे रहे? बहुत आउटस्पोकन रहे हैं। उनके काम को, अ, मतलब वो काम दिखाई देता है, उनका काम दिखाई दे, ऐसा नहीं है कि जो और प्राइम मिनिस्टर रहे हैं उनके काम नहीं हुए, उनके काम कैसे हुए, उनके काम बहुत साइलेंटली हुए हैं, ठीक है। इनके काम कैसे हुए हैं, इनके काम लोगों को पता चले हैं, ओके। तो इनका आउटस्पोकन होना, इनका इन्फ्लुएंशियल होना, इनकी जो स्पीच है उसमें, उसमें एक अलग टाइप का कॉन्फिडेंस होना ही इनको क्या दिखाता है कि ये कितने पावरफुल हैं। तो ये भी एक पावर ऑफ प्राइम मिनिस्टर है कि वो कितना इन्फ्लुएंस कर पा रहे हैं थ्रू मीडिया, ठीक है, थ्रू मीडिया कितना इन्फ्लुएंस कर पा रहे हैं वो अपने, अ, लोगों को, ओके। अब power of PM in coalition politics, अब दूसरा जो इनकी पावर है वो थोड़ी सी रिड्यूस हो जाती है कहाँ पर? However in the recent years the rise of coalition politics has imposed a certain constraints on the power of the prime minister. Constraint करा है प्राइम मिनिस्टर की पावर को किसने? कोलिजन गवर्नमेंट ने, कोलिजन पॉलिटिक्स ने। अब देखो कोलिजन गवर्नमेंट कैसी होती है, जिसमें दो या तीन पार्टी मिलकर मेजोरिटी बनाती हैं, है ना। अब जो दो या तीन पार्टी मिलकर मेजोरिटी बनाएँगी तो ऑब्वियस सी बात है, जहाँ एक जगह सिर्फ मेजोरिटी बन रही है और जहाँ दो तीन पार्टी को मिलाकर मेजोरिटी साबित की जा रही है, है ना, तो यहाँ कॉन्फ्लिक्ट्स होने की संभावना ज़्यादा है, है ना, वहाँ कॉन्फ्लिक्ट्स होने की संभावना ज़्यादा है। इससे क्या होता है कि जो प्राइम मिनिस्टर है उनकी पावर क्या हो जाती है, थोड़ी सी रिड्यूस हो जाती है। The prime minister of a coalition government can not take decision as he likes, वो अपनी तरह से डिसीजन नहीं ले सकते। He has to accommodate different groups and factions in his party as well as among alliance partners. He has to heed to the views and positions to the coalition partner and other parties and who support the survival of the government. मतलब अपने सर्वाइवल के लिए, अपनी गवर्नमेंट के सर्वाइवल के लिए उन्हें कई बार ऐसे डिसीज़न लेना पड़ते हैं जो कि प्राइम मिनिस्टर नहीं जाते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको पावर समझ आई होगी। इसमें कैबिनेट मिनिस्ट्री के एक ओवरऑल हेड होते हैं वो, ठीक है, और प्राइम मिनि-, जो सारे मिनिस्टर्स होते हैं वो किसके अंडर काम करते हैं, प्राइम मिनिस्टर के अंडर काम करते हैं। एक बार अगर प्राइम मिनिस्टर ने इस्तीफ़ा दे दिया, रिज़ाइन कर दिया, तो सारे के सारे मिनिस्टर्स भी ऑटोमेटिकली उन्हें भी क्विट करना पड़ता है। पार्लियामेंट्री जो डेमोक्रेसी है वो उसको प्राइम मिनिस्टेरियल डेमोक्रेसी के इक्वल माना जाता है, क्योंकि मेजॉरिटी किसके पास है, पार्लियामेंट की मेजॉरिटी किसके पास होती है, प्राइम मिनिस्टर के पास होती है, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर की जो पर्सनालिटी होती है वो भी डिपेंड करती है उनकी, वो भी उनकी पावर को बैलेंस करके चलती है, है ना। जितने ज़्यादा आउटस्पोकन प्राइम मिनिस्टर होंगे उतनी ज़्यादा उनकी पावर ज़्यादा दिखाई देती है, ठीक है। Power of the PM in the coalition politics, coalition politics में क्या होता है, कोलिजन गवर्नमेंट में क्या होता है, जो पीएम होते हैं उनकी पावर थोड़ी सी रिड्यूस हो जाती है, ठीक है। आई होप आपको ये समझ आया होगा। आगे की वीडियो में हम देखेंगे प्रेसिडेंट, ठीक है, आई गेस, हम्म, हाँ, ओके। अ, जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम प्रेसिडेंट देखेंगे और जुडिशरी देखेंगे। Thank you.